नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ias yatra में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Ruthenium-106 के विषय में। इसका उपयोग क्या है और ये होता क्या है, ये हम आज के वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इसकी पिक्चर यहाँ देख सकते हैं। तो चलते हैं अपनी वीडियो की ओर और जानते हैं कि चर्चा में क्यों है। तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र अर्थात BARC ने आंखों में ट्यूमर के उपचार के लिए Ruthenium-106 पट्टिका आधारित प्रथम स्वदेशी नेत्र कैंसर थेरेपी विकसित की है। हाल ही में दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान अर्थात एम्स में इसका सफलतापूर्वक प्रयोग किया गया। प्रमुख बिंदु जान लेते हैं। Ruthenium-106 पट्टिका को नेत्र सर्जन द्वारा नियंत्रित करना अपेक्षाकृत आसान होता है। इसे अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप विकसित किया गया है। ध्यातव्य है कि नेत्र ट्यूमर नेत्र के भीतरी भाग का ट्यूमर है जो कोशिकाओं के संग्रहण से निर्मित होता है। यह ट्यूमर अनियंत्रित रूप से वृद्धि करते हुए बढ़ने लगता है। परमाणु ऊर्जा विभाग के माध्यम से भारत में बनाई गई BARC पट्टिका का उपयोग अब तक नेत्र कैंसर के सात मामलों में किया गया है, जिनमें से दो रेटिनोब्लास्टोमा, दो कोराइडल मेलानोमा और दो ऑक्यूलर फ्लोर और स्क्वैमस नियोप्लासिया और एक कोराइडल हेमांगीओमा के मामले से संबंधित है। Ruthenium-106 एक दुर्लभ भारी धातु Ruthenium का रेडियोधर्मी रूप है जो प्लैटिनम समूह की धातु से संबंधित है। यह यूरेनियम 235 परमाणु विखंडन रिएक्टरों में प्रयुक्त यूरेनियम का एक प्रकार है के विखंडन से उत्पन्न होता है, अतः यह प्रयुक्त किए गए परमाणु ईंधन में पाया जाता है। Ruthenium-106 का प्रयोग कैंसर विकिरण चिकित्सा, विशेषकर नेत्र तथा त्वचा के ट्यूमर के उपचार हेतु किया जाता है। साथ ही इसका उपयोग रेडियो आइसोटोप के थर्मोइलेक्ट्रिक जनरेटर द्वारा उपग्रहों को ऊर्जा प्रदान करने के लिए भी किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको आज की वीडियो से ज़रूर कुछ जानने, समझने और सीखने को मिला होगा। और यदि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की Daily Current Affairs से रिलेटेड वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंचती रहे। तब तक के लिए friends, good bye, take care, thank you for watching.